तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं chapter number two, the adventures of Toto. इसमें टोटो है ना, एक बंदर का नाम होता है जो बहुत ज़्यादा शरारती होता है और इस स्टोरी को पढ़कर ना हमें बहुत मज़ा आने वाला है। तो चलो स्टोरी को स्टार्ट करते हैं, जिसको लिखा रस्किन बॉन्ड ने। तो यहाँ पर रस्किन बॉन्ड बताते हैं कि उनके दादाजी एक टोंगा ड्राइवर से पाँच रुपए में टोटो को खरीद कर लेकर आए थे और वो जो टोंगा ड्राइवर था वो उस बंदर को अपने साथ बांध के रखता था, जो बिल्कुल अजीब लगता था। इसलिए उनके दादाजी ने डिसाइड किया कि इसको मैं खरीद के लेकर जाऊंगा और अपने प्राइवेट ज़ू में रखूंगा। और फिर वो उसको पाँच रुपये में खरीदते हैं और घर पर लेकर चले आते हैं। अब ये जो टोटो था ना, ये बहुत ही सुंदर और बहुत ही ज़्यादा शरारती बंदर था। उसकी आंखें बदमाशियों से भरी हुई थी और वो जब भी मुस्कुराता तो उसके प्योर सफ़ेद दांतों को देखकर शायद भूत भी शर्मा जाए, मतलब डर के घबरा जाए वो भूत भी। तो एक बार आप खुद ही सोच के देखो कि जब बंदर हंसेगा तो कैसा लगेगा। उसकी जो अंगुलियां थी वो फुर्तीली और शरारती थी और उसकी जो पूंछ थी वो उसकी सुंदरता में चार चांद लगा देती थी और उसकी ये पूंछ तीसरे हाथ का काम करती थी, क्योंकि जब भी वो कोई चीज़ नहीं पकड़ पाता था तो वो अपनी पूंछ के द्वारा लटक कर हाथ से उठा लेता था या हाथ से पकड़ लेता था या फिर कभी अपनी पूंछ से खींच लेता था उसको। तो अब रस्किन बॉन्ड कहते हैं कि मेरे दादाजी बंदर को तो खरीद लाए, लेकिन एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम ये थी कि वो इस बंदर के बारे में घर पर नहीं बता सकते थे, क्योंकि अगर वो घर पर बता देते तो दादी जो थी ना वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करती। इसलिए हमने मिलकर ये डिसीज़न लिया कि हम टोटो को अपने कमरे में रखेंगे, क्योंकि दादी है ना हमेशा गुस्सा करती थी दादाजी पे जब भी वो कोई नया पक्षी या नया जानवर घर में ले आते थे। तो बस यही सोचकर हमने ये डिसाइड किया कि टोटो को हम अपने कमरे में रखेंगे। तो हमने टोटो को दीवार पे लगे एक कोठरी में एक खूंटे से बांध दिया और फिर हम लोग वहाँ से चले गए। और फिर कुछ घंटों बाद जब हम टोटो को खोलने के लिए आए तो हमने क्या देखा कि टोटो ने वहाँ दीवार पे लगी सभी चीज़ों को फाड़ दिया था। यहाँ तक कि उसने मेरे स्कूल के कोट के भी चितड़े चितड़े कर दिए थे। मतलब सब कुछ फाड़ फोड़ दिया था और दीवारों को गंदा कर दिया था। अब मैंने सोचा कि दादाजी बहुत गुस्सा होंगे और टोटो पर चिल्लाएंगे, लेकिन उन्होंने तो इसका बिल्कुल उल्टा किया। उन्होंने कहा, कोई बात नहीं, टोटो बहुत ज़्यादा होशियार है, क्योंकि अगर उसको टाइम मिलता तो वो तुम्हारे कोट की रस्सी बनाकर खिड़की से नीचे भाग जाता। लेकिन टोटो ने ऐसा कुछ भी नहीं किया और ये बोलकर दादाजी बहुत खुश थे। तो चलो कम से कम फाड़ा फूड़ा ही सही, भागा तो नहीं।
टोटो को अभी भी हमने दादी से छुपा कर रख रखा था। मेरे कमरे में तो उसने सब चीज़ों को फाड़ फोड़ दिया था और कमरे को बहुत ज़्यादा गंदा कर दिया था। इसलिए अब हमने ये डिसाइड किया कि टोटो को नौकरों के कमरे में जाकर एक बड़े पिंजरे में रखेंगे, जहाँ पर दादाजी के सारे पालतू जानवर रहते हैं। वहाँ पर एक कछुआ, एक पेड़ खरगोश का और एक गिलहरी और कुछ देर तक मेरी बकरी सब साथ में मिलजुल कर रहते थे। लेकिन टोटो के जाने के बाद वो लोग बहुत ज़्यादा तंग हो गए, क्योंकि पूरी रात टोटो ने उन सबको सोने नहीं दिया। और अगले दिन दादाजी को देहरादून से सहारनपुर अपनी पेंशन कलेक्ट करने के लिए जाना था। और इसलिए दादाजी ने ये डिसाइड किया कि वो टोटो को अपने साथ लेकर जाएँगे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा शरारती है और यहाँ रहा तो पक्का कुछ ना कुछ तोड़ फोड़ ज़रूर कर देगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं दादाजी के साथ उस ट्रिप पर नहीं जा सका। पर वापस आने पर दादाजी ने मुझे सारी कहानी बताई। उन्होंने टोटो को एक बड़े से काले बैग में डाल दिया था, जिसके नीचे उन्होंने कुछ घास फूस रख दिए थे। अब बैग को बंद करने के बाद टोटो का बाहर निकलने का कोई भी रास्ता नहीं रह गया था। ना तो वो अपना हाथ बाहर निकाल सकता था और ना ही उस बैग को फाड़ सकता था, क्योंकि वो बैग बहुत ज़्यादा मज़बूत था। लेकिन टोटो ने उस बैग से निकलने की बहुत कोशिश की। प्लेटफॉर्म पर बैग में इधर उधर हिल रहा था और बहुत ज़्यादा उछल कूद कर रहा था ताकि वो उस बैग से बाहर आ सके। लेकिन वो उस बैग से बाहर नहीं आ पाया और प्लेटफॉर्म पे जितने भी लोग थे वो उसे गौर से देख रहे थे। तो एक बार आप ही सोचो कि अगर कोई बैग अपने आप इधर उधर हिलने लगे तो आप उसे गौर से देखोगे ही ना। सारे लोग उसे इतना गौर से देख रहे थे। अब सहारनपुर पहुँचने तक टोटो बैग में ही था और जैसे ही दादाजी सहारनपुर पहुँचे उन्होंने अपना टिकट टीटी को दिखाया। वैसे ही टोटो बैग से निकलकर अपने दांत दिखाने लगा और फिर टीटी टोटो को देखकर बहुत डर गया। लेकिन जैसे तैसे हिम्मत जुटाकर उसने दादाजी से कहा कि इस कुत्ते का भी पैसा लगेगा। और फिर दादाजी ने पूरी तरह से प्रूफ करने के लिए टोटो को बैग से बाहर निकाला और बोले कि ये कोई कुत्ता वुत्ता नहीं है, ये एक बंदर है और इसका कोई चार्ज या टिकट नहीं लगता। लेकिन टीटी मानने को तैयार ही नहीं था। वो एक ही बात बोले जा रहा था कि इसका टिकट लगेगा मतलब लगेगा। आखिरकार दादाजी ने गुस्से में उसको तीन रुपए दिए और फिर बदला लेने के लिए अपने पॉकेट से एक कछुआ निकाला और गुस्से में ज़ोर से बोले कि क्या अब इसका भी किराया लगेगा? टीटी ने फिर उसको दबा कर देखा और बोला कि नहीं, इसका कोई चार्ज नहीं लगेगा। फाइनली जब दादी ने टोटो को एक्सेप्ट कर लिया तो हमने उसे एक आरामदायक घर दिया और वहाँ उसका साथी जो कि एक गधा था, उसका नाम नानक था और हमने उसे नाना के साथ में शिफ्ट कर दिया। वो उसी के साथ उठेगा, बैठेगा, खाएगा, पिएगा और मस्ती करेगा, लेकिन इस उम्मीद से कि वहाँ पर वो कोई शरारत नहीं करेगा।
अब दादाजी अपनी तसल्ली के लिए रात को टोटो को देखने गए कि वो रह कैसे रहा है। तब उन्होंने वहाँ जाते ही देखा कि नाना अपने आप को रस्सी से खींच रहा है और अपने सिर को घास के ढेर से दूर कर रहा है। पता नहीं क्यों, लेकिन वो ऐसा पहली बार कर रहा था। और फिर दादाजी ने नाना को पीछे से एक मारा और नाना ने फिर झटके से अपने सिर को वहाँ से हटा लिया और फिर साथ में टोटो भी खींचा चला आया। टोटो ने नाना के लंबे कानों को कस के पकड़ रखा था और अपने तेज दांतों को उसके कानों पे गड़ा रखा था। टोटो और नाना की कभी दोस्ती नहीं हो पाई। अब आप ही बताओ, ऐसे शरारती बंदर से दोस्ती करना कौन चाहेगा? क्योंकि बंदर की तो फितरत ही होती है शरारत करना, वो चुपचाप बैठ ही नहीं सकता। बताओ, अपने दांत गधे के कान पे गड़ा दिए, भला कोई ऐसा भी करता है क्या? सर्दियों के टाइम पर इवनिंग में टोटो की बहुत अच्छी खातिरदारी होती थी, क्योंकि दादी उसे नहाने के लिए एक बड़े से बर्तन में गर्म पानी दे दिया करती थी। और फिर टोटो बड़ी चालाकी से पानी में हाथ डालकर देखता कि पानी नहाने लायक है भी या नहीं। और फिर वो उसमें पहला पैर डालता, फिर दूसरा पैर डालता और फिर नहाने लगता। गर्दन तक पानी में बैठ जाता और अपने हाथों और पैरों में साबुन मलने लगता। और फिर नहाकर वो सीधे रसोई में जाता और चूल्हे के सामने बैठकर अपने आप को सुखा लेता। और अगर उसे कोई ऐसा करते हुए देखकर हंसने लगता तो फिर वो नहाना ही बंद कर देता था। अब एक दिन तो टोटो ज़िंदा ही उबलने वाला था। हुआ यूँ कि एक गैस पर टोटो के लिए एक पतीले में गर्म पानी और दूसरी गैस पर केतली में चाय के लिए गर्म पानी हो रहा था। अब खाली बैठे टोटो ने केतली के ढक्कन को हटा दिया और चेक किया हाथ डालकर कि पानी नहाने लायक हुआ है या नहीं। अब पानी एकदम नहाने लायक था तो टोटो उसके अंदर घुस गया, जैसा कि वो हमेशा करता था, और उसने अपनी गर्दन को बाहर निकाल रखा था। थोड़ी देर तो उसे बहुत अच्छा लगा, लेकिन जैसे ही पानी उबलने लगा तो वो ऊपर की ओर उठा। लेकिन बाहर बहुत ज़्यादा ठंड थी तो उसे ठंड लगी, इसलिए वो वापस पानी में चला गया। फिर ऊपर उठा, फिर नीचे चला गया, फिर ऊपर उठा, फिर नीचे चला गया, ऐसा उसने चार पांच बार किया। लेकिन तभी उसे दादी ने देख लिया और उसे बाहर निकाला, वरना उस दिन वो पक्का जिंदा उबलने वाला था। अगर दिमाग का कोई भी हिस्सा शरारतों से बना है तो वो टोटो के अंदर बहुत ही ज़्यादा भरा पड़ा है, मतलब वो चीज़ उसमें बहुत ही ज़्यादा डेवलप हो चुकी है, इसलिए वो शरारतों से भरा हुआ है। हमेशा ना कुछ ना कुछ कोतक करता रहता है। जब भी मेरी बुआ आती है ना तो उनके कपड़ों को खींचने की कोशिश करता है, उसको फाड़ने की कोशिश करता है। एक नंबर का शरारती बंदर है।
एक दिन क्या हुआ कि दोपहर के खाने के समय टेबल पे बड़ी सी प्लेट में पुलाव रखे हुए थे। जैसे ही हम अंदर आए तो हमने देखा कि टोटो उन पुलाव को ठूसने में लगा हुआ था। दादी चिल्लाई तो टोटो ने प्लेट उनके ऊपर ही फेंक दिया। अब जैसे ही मेरी बुआ आगे बढ़ी तो टोटो ने एक पानी का ग्लास उनके ऊपर भी फेंक दिया। और जब दादाजी आए तो वो पुलाव की पूरी प्लेट को लेकर खिड़की से भाग गया और कटहल के पेड़ पे जाकर चढ़ गया। पूरा दिन वो वहीं रहा और चावल के एक एक दाने को खाने पे तुला हुआ था। और फिर दादी को चिढ़ाने के लिए उसने ऊपर से प्लेट को फेंक दिया। और जब प्लेट के टुकड़े हो गए तो वो खुशी से उसी पेड़ पर चैं चैं करने लगा। तो अब ज़ाहिर सी बात है कि टोटो बहुत ही ज़्यादा शरारती था, इसलिए अब हम उसे अपने घर में नहीं रख सकते थे। अब तो दादाजी ने भी इस बात पर एग्री किया कि हम इतने अमीर तो नहीं हैं कि कपड़े फाड़ने पर, दीवारों और पर्दों को गंदा करने पर और प्लेटों को तोड़ने पर हम सब कुछ दोबारा बनवा सकें। हम इतने सक्षम नहीं थे, इसीलिए दादाजी ने उस तांगे वाले को उसका बंदर वापस ले जाकर दे दिया, और वो भी केवल तीन रुपए में। अब देखो, दादाजी ने पाँच रुपए में उस तांगे वाले से बंदर को खरीदा था और उसी तांगे वाले को ले जाकर वापस दे दिया तीन रुपए में। मतलब उन्होंने दो रुपए के घाटा खाने के बाद और घर में जितना भी सामान था उनके टूटने फूटने के बाद ये सीखा कि बंदर जो है ना, वो पालने की चीज़ नहीं है। तो अगर आप में से या आपके परिवार में से भी कोई बंदर पालने की सोच रहा है तो पहले उसे ये चैप्टर शेयर कर देना।